सो गाइस जैसा कि आपको मालूम होगा, बांग्लादेश में तख्ता पलट हो चुका है। वहां की जो प्राइम मिनिस्टर थी शेख हसीना, वो अपना देश छोड़कर, बांग्लादेश छोड़कर लंदन शिफ्ट हो चुकी है, ऐसी खबरें आ रही है सोशल मीडिया के ऊपर। आपको पता ही होगा जिस प्रकार से पिछले कई दिनों से बांग्लादेश के अंदर बहुत खतरनाक प्रोटेस्ट हो रहा है। हालांकि मोटे मोटे तौर पर बताओ तो ये प्रोटेस्ट आरक्षण को लेकर हो रहा था, जो कि छप्पन परसेंट आरक्षण बांग्लादेश में दिया गया है। लेकिन एक बात यहां पर क्लियर करूंगा कि भारत का आरक्षण और बांग्लादेश का आरक्षण दोनों ही बहुत अलग है। यहाँ पर जो आरक्षण है वो जातीय आधार पर है और जो बांग्लादेश का आरक्षण था वो था जो वहां का सैन्य बल है, वहां की जो आर्मी है उन लोगों के लिए था, उन लोगों के लिए कोटा था। उसमें कुछ फिर अपंग थे उनके लिए कोटा था, उनमें फिर कुछ माइनॉरिटीज थी उनके लिए कोटा था। तो वहां के जो स्टूडेंट्स है या फिर कुछ कम्युनिटीज है वो इसका प्रोटेस्ट कर रही थी कि जन्मजात या फिर जनरेशन टू जनरेशन जो कोटा मिल रहा है आर्मी वालों को वो नहीं मिलना चाहिए। मोटा मोटा ये कारण था ये पूरे प्रोटेस्ट का। लेकिन ये जो प्रोटेस्ट था ये बहुत ज्यादा उग्र हो गया और इसमें फिर कुछ ऐसी शक, जो गलत शक्तियां थी वो शामिल हो गई और अब बांग्लादेश में तख्ता पलट हो चुका है। हालांकि आप बताइए बांग्लादेश में सही हुआ या गलत हुआ, आपकी राय क्या है नीचे कमेंट जरूर करें। और जो विजुअल आ रहे हैं बांग्लादेश से वो बहुत भयानक है। दोस्तों यहाँ पर एक बात बहुत क्लियर करूंगा मैं, जिस प्रकार से यहाँ पर भारत में जब किसी माइनॉरिटी के ऊपर हमला किया जाता है तो हम लोग खुलकर आवाज उठाते हैं, किसी माइनॉरिटी को मारा जाता है, उनके साथ कुछ भी होता है तो हम लोग आवाज उठाते हैं, हम उनके साथ खड़े रहते हैं, वो हमारे भाई है। लेकिन दोस्तों जब बांग्लादेश में जो अल्पसंख्यक हिंदू है ना, वो भी हमारे भाई है, वो भी हमारे भाई है, उनके साथ जब गलत हो रहा है तो कुछ लोग मजा ले रहे हैं, कुछ लोग चटकारे ले रहे हैं इस बात का। आपको बताता हूं मैं, कुछ ऐसे ट्विटर हैंडल्स मैंने देखे जिसे देखने के बाद मेरा दिल सा बैठ गया दोस्तों, क्या बताऊं मैं आपको। ये देखिए एक, एक ट्विटर हैंडल है, ये वाजिद खान कोई व्यक्ति है, ये जो हो रहा है ना बांग्लादेश में उसको सही ठहरा रहा है। और इसका जो ट्वीट है ना वो पढ़िए जरा, ये क्या लिखता है ट्वीट में, सब ताज उछाले जाएंगे, सब सख्त तख्त गिराए जाएंगे, सब बस नाम रहेगा तो अल्लाह का, इस्लामिक मूवमेंट। यानी कि जो भी बांग्लादेश में हो रहा है ना, ये वाजिद खान नाम का ये बंदा ट्विटर हैंडल वाला इसको इस्लामिक मूवमेंट बता रहा है, जिसका काउंटर जो प्रोफेसर दिलीप मंडल है वो बढ़िया करते हैं ट्विटर पे। ये देखिए, वो ये कहते हैं यही खतरा है जिसके बारे में महात्मा गांधी और डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने आगाह किया था कि पहली वफादारी देश के प्रति है या मजहब के प्रति। मजहब को हमेशा दूसरे नंबर पर होना चाहिए, लेकिन कुछ लोग हैं जो मजहब को या धर्म को पहले नंबर पर रखते हैं, वो दोनों साइड है, संगी भी है और मुसंगी भी है, और मैं दोनों का विरोध करता हूं। आप करते हो या नहीं करते हो नीचे कमेंट करके जरूर अपनी राय दीजिएगा। आपको पता ही होगा जो अभी सबसे बड़ा इशू चल रहा है पूरे बहुजन समाज में, वो ये है कि किस प्रकार से आरक्षण में वर्गीकरण कर दिया गया एस सी एस टी के। तो जहां पर हमें दो फाड़ यानी कि दो धड़े देखने को मिल रहे हैं कि भाई कुछ जो नेता है वो जो वर्डिक्ट आया है सुप्रीम कोर्ट का, जो फैसला आया है उसके खिलाफ है। जैसे कि बहन जी सबसे बड़ी नेता खिलाफ है, जैसे कि चिराग पासवान जी जो कि केंद्र में मंत्री भी है, जैसे कि चंद्रशेखर आजाद जी जो कि एक सांसद है वो भी खिलाफ है, और भी कई नेता खिलाफ है, प्रकाश अंबेडकर जी खिलाफ है, रामदास आठवले जो कि केंद्र में मंत्री है वो भी इस फैसले के खिलाफ है। लेकिन वही कुछ जो लोग हैं जो खासकर वाल्मीकि जाति से आ रहे हैं या फिर मूसाहार समाज से आ रहे हैं, वो बता रहे हैं कि कोटे में कोटा होना चाहिए और जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा करा है, जो वर्डिक्ट दिया है, जो फैसला दिया है वो बिल्कुल सही है। और खासकर दोस्तों ये एक व्यक्ति है, कोर्ट के वकील है, सुप्रीम कोर्ट के वकील इनको बताया जाता है, राकेश भंगी इनका नाम है। सोशल मीडिया के ऊपर ये व्यक्ति जो है ना बहुत ज्यादा मुखर होकर बोलते हैं, लगातार बहुजनों की आवाज उठाते हैं। लेकिन इस बार इन्होंने जो कहा है ये देखिए, इन्होंने कहा है कोटे में कोटे के आरक्षण का विरोध करना अमानवीय है, अमानवीय है। मतलब ये चाहते हैं कि कोटे में कोटे का आरक्षण हो, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है वो बिल्कुल सही है। इनका नाम है रमेश भंगी, सॉरी राकेश भंगी नहीं है, रमेश भंगी नाम है। ये इस बात का सपोर्ट कर रहे हैं। हालांकि दोस्तों एक पोस्टर और बहुत फैल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, वो ये वाला है। हाँ, ये वाला पोस्टर जिसमें यूपी के दो लड़के अखिलेश यादव और जो देश के नेता प्रतिपक्ष है राहुल गांधी, जो कि पूरे चुनाव भर में संविधान की लाल किताब नीली किताब लेकर घूम रहे थे, संविधान की दुहाई दे रहे थे, संविधान को सर्वोपरि बता रहे थे, संविधान को बचाने निकले हैं ये बता रहे थे। लेकिन जब इतना बड़ा वर्डिक्ट आ गया है जिसे कई लोग संविधान के खिलाफ बता रहे हैं, उसके उसके लिए बोलने के लिए इनके पास कोई शब्द नहीं है। हालांकि समाजवादी पार्टी ने तो कोटे में कोटे के आरक्षण का समर्थन कर दिया है। मैंने एक वीडियो देखा था धर्मेंद्र कुमार, धर्मेंद्र यादव जो कि समाजवादी पार्टी के सांसद है उनका। लेकिन राहुल गांधी जैसा व्यक्ति जो कि दिन भर दलित पिछड़ों पे अत्याचार के लिए बोल रहा था, संविधान बचाने की बात कर रहा था, बाबा साहब की बात कर रहा था, उसका मुंह नहीं खुला, इसलिए ये पोस्टर बहुत वायरल हो रहा है। आप क्या कहोगे नीचे कमेंट जरूर करें। दोस्तों वही बहन जी का एक और बयान निकल कर आया है सामने। मायावती जी ने एक बड़ी बात कही है। वो कहती हैं आपातकालीन स्थिति को समझते हुए एकजुट हो जाओ और सभी राजनीतिक पार्टियों के ऊपर दबाव डालकर उन्हें संवैधानिक संशोधन के लिए मजबूर करो। भाई एक ताली तो बनती है बहन जी के लिए, कितनी बड़ी और कितनी अच्छी बात उन्होंने कही है कि सभी लोग एक हो जाओ, एकजुटता दिखाओ और सभी राजनीतिक पार्टी के ऊपर दबाव बनाकर संवैधानिक संशोधन के लिए उन्हें मजबूर कर दो। वही दोस्तों चंद्रशेखर आजाद जो लगातार इस मुद्दे पे बोल रहे हैं, चाहे मीडिया में बाइट हो, चाहे वो अपने ट्विटर हैंडल से लिख रहे हो, उनका कहना है अगर कोई हमारे अधिकारों को डकारने का, लूटने का प्रयास करेगा तो छोड़ेंगे नहीं। हम अपने लोगों के अधिकारों के लिए कि, किसी से भी लड़ सकते हैं। सही बात है यार, हमें ये जो आज़ादी मिली है ना, खासकर बहुजन समाज को, ये बड़ी मुश्किलों से मिली है। हमारे कई जो बहुजन नेता थे, हमारे हीरोज थे, हमारे आइडल्स थे, उन्होंने अपना सर्व सब कुछ निछावर कर दिया हमें यहाँ तक पहुंचाने के लिए। अगर हमारा कोई हक छीनेगा तो हम उसे बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। मतलब हिंसा नहीं, हिंसा नहीं, हम लड़ाई लड़ेंगे, संवैधानिक तरीके से लड़ेंगे और जीतेंगे भी। ये कहने का मतलब है चंद्रशेखर आजाद का। आप क्या कहते हो इस बारे में नीचे कमेंट करके भाई अपनी राय देना बिल्कुल मत छोड़ा करिए। तो दोस्तों ये जो पूरा वर्डिट वर्डिट आया है ना, आ, ये जो आरक्षण में वर्गीकरण का, कोटे में सब कोटे का, तो इसका जो समर्थन है सबसे ज्यादा वो कर रहा है वाल्मीकि समाज। यानी कि वाल्मीकि समाज का कहना है कि इतने सालों में आजादी के और जब से आरक्षण है, सबसे ज्यादा जो मलाई खाई है वो चमारों ने खाई है। मैं खुल के बोलूंगा किसी बात को घुमा फिरा के नहीं, चमारों जाटवों ने खाई है, महाराष्ट्र में महारों ने खाई है। ये दो जातियां सबसे ज्यादा आगे बढ़ी है आरक्षण में, एससी एससी की बात करूं तो। और जो वाल्मीकि जाति है, कोरी है, मुसाहार है, ये पिछड़ गए हैं और ये आगे नहीं बढ़ पाए हैं, सिर्फ दो तीन जातियां आगे बढ़ी है। और दोस्तों यहाँ पर जो जीतन राम मांझी है, जो कि अभी भी केंद्र में मंत्री है, वो इसके पक्ष में है। उनका कहना है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है वो बिल्कुल सही है। जीतन राम मांझी का ये कहना है ऑन रिकॉर्ड। और वही उनके साथी पासवान जी, उनका कहना है ये गलत है। सबकी दो राय बन रही है, सभी एक मत पर आ नहीं पा रहे हैं। जितने भी बहुजन नेता है, जिनमें से ज्यादातर तो इस फैसले के खिलाफ है, लेकिन कुछ जो कि किसी विशेष समाज से आते हैं, वाल्मीकि समाज से आते हैं, मुसलमान समाज से आते हैं, वो लोग इसके पक्ष में दिखाई दे रहे हैं। हालांकि आप लोगों का क्या कहना है, क्योंकि जनता आप हो, ये जो सब नेता घूम रहे हैं ना, इनको आपने बनाया है और आपकी जो राय होगी वो वही जीतेगी। तो नीचे कमेंट करो भर भर के कि आपकी राय क्या है। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है उससे आप लोग सही समझते हो या गलत समझते हो, कमेंट करके बताओ। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबाओ। मिलते हैं अगले और किसी जबरदस्त वीडियो में।